हेलो फ्रेंड्स, इस video के अंदर हम इफेक्ट्स के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट option Rollover, इसको हम कैसे यूज करते हैं corel के अंदर वो जानेंगे, और फिर पहले हम इसका यूज जानेंगे और फिर ये जानेंगे ये किसके काम आती है। पहले आइए इसको यूज कैसे करते हैं ये जानने की कोशिश करते हैं। तो आपने करना क्या है, सबसे पहले ये जो हमारे पास टूल है, रेक्टेंगल टूल है, एलिप्स टूल है, पॉलीगॉन टूल है, यहां से आपने एक शेप draw कर लेनी है। तो ये मैंने एक रेक्टेंगल जैसे कि आप देख सकते हो ये draw कर लिया है। और उसके बाद आपने इफेक्ट्स के अंदर जाना है, Rollover के अंदर जाना है और क्रिएट Rollover के ऊपर क्लिक करना है। यानी जो भी आपने शेप draw किया, आप कोई भी शेप draw कर सकते हो, एक शेप आपको draw करनी है। और उसके बाद आपने इस Rollover के अंदर जाना है, यहां पे ये क्रिएट Rollover की option एक्टिवेट हो जाएगी, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। और उसके बाद आपने इफेक्ट्स के अंदर एक बार दोबारा से जाना है, again go in roll over, means ये क्रिएट roll over option use करने के बाद आप देखोगे कि ये दो और option एक्टिवेट हो गई हैं। क्रिएट Rollover बंद हो चुकी है option, ये दो नई option ऑन हो चुकी हैं, एक्टिवेट हो चुकी हैं। आपने इनमें से एडिट Rollover के ऊपर क्लिक करना है। अब हमारा ये Rollover वर्क करना शुरू कर देगा। आप देखोगे आपका ये जो नीचे पेज वन था ये Rollover में कन्वर्ट हो गया, यानी तीन पेज आ गए हैं, नॉर्मल, ओवर, डाउन। और ऐसे ही हमारे पास ऊपर एक ये इस Rollover की प्रॉपर्टी बार आ गई है, टूल बार कह सकते हो आप Rollover की, internet tool bar. It's not a property tool bar, it's a internet tool bar. और इसके ऊपर ये Rollover की option है, ये कैसे काम करेंगी वो आपको बताएंगे। आपने अब करना क्या है आगे, ये नॉर्मल के अंदर हमने एक शेप ये जो इंसर्ट की है, आप देखोगे नॉर्मल पेज के ऊपर भी यही है, ओवर के अंदर भी यही है और डाउन के अंदर भी यही है। या फिर आप यहां से भी ये यूज कर सकते हो, नॉर्मल पेज पे, ओवर पेज पे, डाउन पेज पे। अब हमने क्या करना है, नॉर्मल पेज के ऊपर जो हमने ये ओरिजिनल शेप क्रिएट की थी यही हम रखेंगे। ओवर के अंदर हम जाएंगे, यहां पर हम इस शेप को डिलीट करके इसकी जगह कोई और शेप लगा देते हैं। जैसे यहां पे मैं एक एलिप्स draw कर देता हूं और इसके अंदर हम कलर भर देते हैं, यानी ओवर के अंदर हमने ये एक एलिप्स बना दिया। नॉर्मल के अंदर आप देख सकते हो रेक्टेंगल पड़ा है, ओवर के अंदर ये एलिप्स पड़ा है।
और ये ओवर के ऊपर आप यहाँ से भी जा सकते हो, नॉर्मल ओवर यहाँ से भी आप इन पेजेस के अंदर मूव कर सकते हो। और इसके बाद अब हम डाउन के अंदर चलेंगे। इसमें आप देखोगे फिर एक बार जो हमने ओरिजिनल शेप बनाई थी वो इसमें पड़ी है, इसको भी डिलीट करेंगे और यहाँ पे ये स्टार शेप बना देते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे आपने इसके अंदर अंदर ये स्टार शेप बनानी है और इसमें हमने कलर भर दिया। और आप देखोगे नॉर्मल के अंदर रेक्टेंगल है, ओवर के अंदर एलिप्स है, डाउन के अंदर हमने ये स्टार शेप डाल दी है। और उसके बाद इतना करने के बाद आपने करना क्या है, अब हमारे पास ये internet, ये जो हमारी टूल बार है, इसके ऊपर ये फिनिश एडिट Rollover की option है, इसके ऊपर भी आप जा सकते हो, या फिर ऊपर आप इफेक्ट्स के अंदर जाइए, Rollover के ऊपर जाइए, यहाँ पर ये फिनिश एडिट Rollover की option होती है, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से क्लियर है। तो यहाँ पे हमने इस Rollover का जो हमारा कॉन्सेप्ट है इसको कंप्लीट करने के लिए ये फिनिश एडिट Rollover पे क्लिक करेंगे और आप देखोगे ये हमारा Rollover कंप्लीट हो गया। और अगर आपने इस Rollover को यूज करके देखना है कि क्या हुआ इस Rollover का, आप कहोगे सर काम क्या कर रही है ये Rollover option, तो इसको जानने के लिए आपने इस option के ऊपर क्लिक करना है, live preview of rollover, कि हम इस Rollover को देखना चाहते हैं, तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है live preview of rollover. तो जैसे ही आप फिनिश एडिट Rollover पे क्लिक करोगे उसके बाद ये option live preview of rollover ये एक्टिवेट हो जाएगी, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। इसके बाद अब अगर आप अपना माउस का ये जो पॉइंटर है इस रेक्टेंगल के ऊपर लेकर जाओगे तो जो हमने ओवर के अंदर डाला था वो कलर यानी वो शेप हमें दिखाएगा। जैसे ही Rollover का मतलब कि अगर आप ये माउस हटाओगे, माउस का पॉइंटर, तो ओरिजिनल रेक्टेंगल दिखेगा। जैसे ही माउस इसके ऊपर लेकर जाओगे ये एलिप्स दिखाएगा। और अगर आप माउस का लेफ्ट बटन होल्ड कर लोगे तो आपको ये तीसरा जो हमने डाउन के अंदर डाला था वो आपको शेप दिखाएगा, अगर आप अपने माउस का लेफ्ट बटन होल्ड करके रखते हैं। जैसे ही माउस का लेफ्ट बटन आप छोड़ोगे, हमारा कर्सर इस, हमारा पॉइंटर इस शेप के ऊपर है, Rollover के ऊपर है, हमें ये एलिप्स दिखा रहा है। जैसे ही आप इस पॉइंटर को हटाओगे तो ये हमें दिखा रहा है रेक्टेंगल। अब आप कहोगे सर ये काम किसकी आती है option? ये option काम आती है internet के ऊपर। जब हम internet के लिए एक वेब पेज इस corel के अंदर तैयार करते हैं तो आपने कई बार देखा होगा internet के ऊपर आप किसी पिक्चर के ऊपर अपना कर्सर लेकर जाते हो तो पिक्चर बदल जाती है। अगर उसके ऊपर आप लेफ्ट क्लिक करते हो तो पिक्चर और तीसरी पिक्चर दिखाने लगता है। तो ये internet के ऊपर वेब पेज या internet के ऊपर यूज करने के लिए हम इसको यूज करते हैं। तो स्टूडेंट अगर आप चाहें, फ्रेंड्स अगर आप चाहें इसके ऊपर इमेज का भी यूज कर सकते हैं, यानी ये जो मैंने शेप इंसर्ट की है, आप इसकी जगह, आप इसकी जगह क्या इंसर्ट कर सकते हो, आप इसकी जगह क्या इंसर्ट कर सकते हो, कोई इमेज भी इंसर्ट कर सकते हो। नॉर्मल के अंदर अलग इमेज लगा दीजिए, ओवर के अंदर अलग इमेज लगा दीजिए और डाउन के अंदर अलग इमेज लगा दीजिए। तो अगर आप ये कर्सर हटाओगे तो आपको अलग इमेज दिखाएगा। और ऐसे ही फ्रेंड्स अगर आप इसको एडिट करना चाहते हैं, यानी कि एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, आपने इस Rollover के अंदर चेंजेस करनी है, सभी के सभी आप ऑब्जेक्ट को Rollover में से बाहर निकालना चाहते हो तो उसको बोलते हैं एक्सट्रैक्ट करना। तो आप यहां से एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, तो ये सारे के सारे आपके ऑब्जेक्ट Rollover में से बाहर आ जाएंगे। तो आप ऐसे इनको Rollover में से बाहर भी निकाल सकते हो। यानी अब अगर आप इनके ऊपर कर्सर लेकर जाओगे तो ये हमारा Rollover काम नहीं करेगा। अगर आपको इनको दोबारा लेकर जाना है, यानी कि दोबारा ही इनको क्या करना है, Rollover में रखना है, तो आपको फिर वही कहानी, आपने अपना एक शेप सिलेक्ट कर लेना है, इनको साइड पे रख लीजिए, जैसे ये सिलेक्ट कर लिया, और उसके बाद आपने वही पूरा प्रोसेस आपको फॉलो करना पड़ेगा। Rollover में जाएंगे, क्रिएट Rollover और फिर एडिट Rollover और फिर आपने फिनिश करना है, प्रीव्यू देखना है। तो ऐसे हम इस Rollover option को यूज कर।